नमस्कार, प्रहार प्रहार में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ पवन नारा। सावन का महीना अभी शुरू भी नहीं हुआ है, लेकिन कांवड़ यात्रा पर धर्म युद्ध छिड़ गया है। अभी मुजफ्फरनगर में कांवड़ रूट पर दुकानदारों को अपना नाम और पहचान बताने का आदेश दिया गया था, जिस पर घमासान मचा था। अब यूपी के CM Yogi आदित्यनाथ ने नया फरमान जारी किया है कि पूरी यूपी में मुजफ्फरनगर मॉडल को लागू किया जाएगा। योगी ने कहा है कि पूरी यूपी में कांवड़ रूट पर दुकानदारों को नेम प्लेट लगाना होगा। खानपान की दुकानों के सामने दुकानदारों को अपना नाम और अपनी पहचान बतानी होगी। ऐसी कांवड़ यात्रियों की आस्था और यात्रा की शुचिता को बरकरार रखने के लिए फैसला लिया गया है। साथ ही यूपी सरकार ने चेतावनी दी है कि हलाल सर्टिफिकेशन वाले प्रोडक्ट्स बेचने वालों पर भी कार्रवाई की जाएगी। मुजफ्फरनगर में पहले आदेश दिया गया था, अब इस आदेश को पूरे यूपी के कांवड़ यात्रा रूट्स पर लागू किया जाएगा। जो भी सामान बेचने वाला है, ढाबा चलाने वाला है, रेस्टोरेंट चलाने वाला है, उसको बताना होगा कि आखिर उसका नाम क्या है, पहचान क्या है। और तर्क दिया जा रहा है कि यात्रा की शुचिता को बनाने के लिए आदेश दिया गया है। योगी के इस आदेश के बाद कांवड़ यात्रा पर धर्म युद्ध शुरू हो गया है और घमासान बढ़ना शुरू हो गया है। विपक्ष पहले ही हिटलर शाही और नाजी जर्मनी का फॉर्मूला लगाने का आरोप लगा रहा है, लेकिन कांवड़ यात्रा पर बड़ा फैसला हुआ है। पहले मुजफ्फरनगर में दुकानदारों को लिखना होगा नाम, यह आदेश आया था और आज इसमें एक बड़ा बदलाव हुआ है कि अब पूरे राज्य में कांवड़ रूट पर दुकानों को नेम प्लेट लगानी होगी। सियासी विरोध के बावजूद योगी सरकार का यह बड़ा फैसला। क्या आदेश दिया है वो आपको बता देते हैं। पूरे यूपी में दुकानदारों को लगानी होगी नेम प्लेट। कांवड़ यात्रा के रूट की दुकानों पर लगेगी ये नेम प्लेट। दुकानों पर संचालकों का नाम और पहचान प्रदर्शित करनी होगी, डिस्प्ले करना होगा और हलाल सर्टिफिकेशन वाले प्रोडक्ट्स बेचने पर यह कार्रवाई होगी। इस पूरे आदेश के पीछे की मंशा यह है कि कांवड़ यात्री पूरे यूपी से कांवड़ लेकर हरिद्वार जाते हैं, वहां से गंगा जल लेकर वापस लौटते हैं और अपने अपने इलाकों में शिवरात्रि के दिन गंगा जल से शिवलिंग का जलाभिषेक करते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि योगी के आदेश का यूपी की कितने इलाकों पर असर पड़ेगा। पश्चिमी यूपी के लगभग सभी जिलों में इस आदेश का असर होगा, क्योंकि हरिद्वार से जो जल लेकर यात्रा निकलती है वो नोएडा, मेरठ, सहारनपुर, मुरादाबाद होते हुए गुजरती है और इसी रूट पर हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली सभी के जो तीर्थयात्री हैं गुजरते हैं। बनारस में भी और प्रयागराज में भी ये रूट पड़ता है, क्योंकि बनारस से भी लोग गंगाजल लेकर जाते हैं और बहुत से लोग प्रयागराज से गंगाजल लेकर जाते हैं। कांवड़ यात्रियों का हजूम उमड़ता है। एक और रूट है देवघर। देवघर बाबा का एक और धाम, वहां भी जलाभिषेक होता है, शिवालय पर लोग जल लेकर पहुंचते हैं। वो गोरखपुर और देवरिया इस बेल्ट के इलाके से लोग वहां बाबा देवघर के धाम जाते हैं जल चढ़ाने के लिए। तो ये रूट भी लगातार उस फरमान के तहत होगा जहां पर दुकानदारों को अपनी पहचान को उजागर करना होगा। कांवड़ यात्रा पर यूपी सरकार के आदेश का विपक्ष विरोध करता रहा है, लेकिन कल बीजेपी नेता मुख्तार अब्बास नकवी ने भी सवाल उठाया। नकवी ने कहा कि आस्था के नाम पर अनटचेबिलिटी को बढ़ावा नहीं दिया जाना चाहिए। अब नकवी ने अपना रुख बदल लिया है। नकवी ने कहा है कि यूपी सरकार के सीमित आदेश के कारण भ्रम था, लेकिन अब यूपी सरकार ने जो ताजा आदेश जारी किया है उसके बाद भ्रम की कोई गुंजाइश नहीं रह गई है। IndiaTV से बातचीत में नकवी ने कहा कि यह कांवड़ यात्रियों की आस्था का सवाल है, इसमें हिंदू और मुसलमान कहां से आ गया।
इस वक्त मुख्तार अब्बास नकवी जी मौजूद है। सर, कल जब ट्वीट आया आपका तो बड़ा एकदम हल्ला हुआ कि जो एक विचारधारा है या जो पार्टी का एक नेचर है उसके खिलाफ आप शायद जा रहे हैं, ये तमाम सवाल उठ रहे थे।
देखो, मुझे क्या लगता है कि कुछ लोगों की आदत हो गई है कि वो ज्ञान देते हैं कि पार्टी के प्रति प्रतिबद्धता क्या होनी चाहिए, पार्टी के बारे में, और ऐसे प्रवासी पराक्रमियों की इस तरह के ज्ञान की मुझे ज़रूरत नहीं है। एक चीज़। दूसरी चीज़ ये कि कल एक सीमित एडमिनिस्ट्रेशन का एक दिशा निर्देश था, उसको लेकर कई तरह के कन्फ्यूज़न, कई तरह के कंट्राडिक्शन और कई तरह के हाहाकार मचे थे। आज राज्य की सरकार ने स्पष्टता की है और साथ ही साथ उन्होंने स्पष्ट किया है कि जो कांवड़ यात्री हैं उनकी श्रद्धा, उनकी शुचिता और उनके साथ उनके सम्मान की दृष्टि से ये दिशा निर्देश है। इस पर किसी तरह के कम्युनल कलर चढ़ाने की ज़रूरत नहीं है।
लेकिन सर, सवाल ये है कि आज तो चलिए राज्य सरकार ने पूरा एक निर्देश जारी कर दिया। कल हम मुजफ्फरनगर गए थे, आसपास के इलाकों में भी लोगों से बात की, वहाँ बहुत सारे ऐसे होटल और ढाबों वाले हैं जिनको पुलिस ने ये कहा है बाकायदा कि आप मुस्लिम कर्मचारियों को नहीं रखेंगे इस दौरान।
देखिए, मैंने इसीलिए कहा ना कि जब सीमित दिशा निर्देश होता है, कंफ्यूजन क्रिएट होता है, तो इस तरह के आज का जो दिशा निर्देश है राज्य सरकार का, उसमें क्या लिखा है कि मुसलमान अपनी पहचान करेगा और दूसरे नहीं करेंगे? कहाँ से हिंदू मुसलमान आ गया? भाई, कांवड़ यात्रियों के अपनी एक शुचिता होती है, उस समय जो है वो एक परहेज करते हैं कई चीज़ों से।
तो मुझे लगता है कि जो लोग इस पर कम्युनल कलर चढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं, ना वो मुल्क के हितैषी है, ना उस मजहब के हितैषी है और ना मानवता के हितैषी है।
जो परंपरागत रूट है हरिद्वार से गाजियाबाद तक हो या उधर बिजनौर, तमाम जो कांवड़ यात्रा के, वहाँ बहुत सारे ऐसे मामले हम देखते हैं कि जब मुस्लिम समुदाय के लोग कांवड़ यात्रियों की सेवा भी करते नजर आते हैं और ये सदियों से होता रहा है, एक दो साल से नहीं। ऐसे में इस तरह के जब फैसले होते हैं तो उससे कहीं ना कहीं समाज पर असर।
इसमें से, सेवा पे कोई रोक नहीं होती। इसमें जो है वो क्यों क्यों आप केवल जो है वो मुस्लिम समाज को ही कह रहे हैं? हिंदू समाज के लोग भी जो मुस्लिम धर्म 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 के, के कार्यक्रम होते हैं उसमें सेवाएं करते हैं। तो ये इस देश का ये संस्कार है और इस देश के संस्कार और इस देश की संस्कृति पर कोई किसी को भी सांप्रदायिक तड़का लगाने की कोशिश नहीं करनी चाहिए।
मुख्तार अब्बास नकवी कह रहे हैं कि यात्रा की सुचिता को लेकर यह फैसला किया गया है। इसके पहले कल नकवी ने क्या कहा था आपको बताते हैं। नकवी ने इस आदेश को हड़बड़ी में गड़बड़ी वाला आदेश बताया था। नकवी ने सोशल मीडिया पर लिखा था कि कुछ अति उत्साही अधिकारियों के आदेश हड़बड़ी में गड़बड़ी वाले होते हैं। ऐसे आदेश अनटचेबिलिटी यानी अछूतता की बीमारी को बढ़ावा देते हैं। आस्था का सम्मान हो लेकिन अनटचेबिलिटी का संरक्षण ना हो। आखिर में उन्होंने एक दोहा लिखा, जन्म जात मत पूछिए का जात अरूपात, रैदास पूत सब प्रभु के, कोई नहीं जात कुजात। तो इस तरह कल उन्होंने कहा था और आज उन्होंने लाइन बदली है। मुख्तार अब्बास नकवी को जब इस पोस्ट के लिए ट्रोल किया जाने लगा तो उन्होंने फौरन इसका जवाब भी दिया। नकवी ने कांवड़ यात्रा के दौरान की गई अपनी तस्वीर सोशल मीडिया पर जारी कर दी। इस तस्वीर में मुख्तार अब्बास नकवी कांवड़ के साथ दिखाई दे रहे हैं। उन्होंने सात कांवड़ यात्रियों का पूरा जत्था दिखाई दे रहा है और उन्होंने खुद अपने कंधे पर कांवड़ उठा रखी है। इस फोटो के साथ नकवी ने लिखा कि कांवड़ यात्रा का सम्मान, श्रद्धा का सर्टिफिकेट कम से कम मुझे मत बांटो। मेरा हमेशा मानना है कि कोई भी आस्था, असहिष्णुता, अनटचेबिलिटी की बंधक नहीं होनी चाहिए, यह उन्होंने Twitter पर कहा था। वहीं पूर्व केंद्रीय मंत्री बीजेपी नेता संजीव बाल्यान का कहना है कि इस तरह का आदेश पहले भी दिया जाता रहा है, इसमें सियासत करने की कोई जरूरत नहीं है।
सभी जो दुकानदार हैं उनको अपने नाम का उजागर करना होगा और हम देख रहे हैं कि नेम प्लेट लग भी गई है, लेकिन उस मामले में असदुद्दीन ओवैसी हो, जावेद अख्तर, तमाम लोगों के बयान भी आ, आ रहे हैं। पहले तो आप इस मामले को कैसे देखते हैं एसएसपी के आदेश को?
देखिए, पहली बात तो ये पूर्व प्रचलित व्यवस्था है। पहले बुला के कहा जाता था सबको, इस बार मुजफ्फरनगर पुलिस ने लिखित में जारी किया है। दूसरी बात, इसमें कहीं धार्मिक उसका जिक्र नहीं है।
हाँ, इसमें ये जरूर है कि लोगों को बताया जाए कि किसके उस पर आप खा रहे हो, चूंकि कावड़ के समय में बहुत सेंसिटिविटी रहती है, छोटी छोटी बातें बहुत बड़ा मुद्दा बन जाती हैं उस सब पे। चार से पांच करोड़ कावड़िया यहाँ से गुजरते हैं, तो उससे एक तरह से कोई अप्रिय घटना ना हो उसे देखने के लिए। लेकिन इसको जिस तरह से बढ़ा के पूरे देश में इसको चलाया जा रहा है, कहीं आदेश में नहीं लिखा कि किस धर्म के व्यक्ति को किस धर्म के ढाबे पर खाना खाना है या नहीं खाना, वो सबकी इच्छा है, कोई कहीं भी खाना खा सकता है। तो मुझे नहीं लगता कि इस बात को इतना बढ़ा चढ़ा के जिस तरह से चल रहा है पूरे देश में चलना चाहिए था।
एक सवाल ये उठाया जा रहा है कि भाई दुकान तो ठीक थी, होटल नॉनवेज के बंद होते हैं, वो तमाम व्यवस्थाएं थी, लेकिन रेडी पटड़ी वालों के साथ के कोई आम बेच रहा है, केले बेच रहा है, सेब बेच रहा है, वो भी नाम लिख रहे हैं कि भाई ये नाम है और ये रेडी पटरी है। तो ये सवाल उठाए जा रहे हैं कि अलग किया जा रहा है कि कुछ लोगों को, और असदुद्दीन ओवैसी का बयान आया है कि ये तो हिटलर किया करता था उन उस तरह से, और जावेद अख्तर कह रहे हैं कि नाजी जिस तरह वो तमाम चीज़ें थी उस तरह से मुजफ्फरनगर में हो रहा है।
देखिए, पहली बात तो आदेश में कहीं रेहड़ी पटरी का जिक्र नहीं है, मैंने भी वो आदेश पढ़ा है। दूसरी बात, आज एक विवाद हुआ है, आप अखबार पढ़ना, कि जिसमें कावड़िया गुजर रहे थे, किसी होटल पर प्याज और लहसुन का खाना बना हुआ था, जिस पर विवाद पैदा हो गया। तो बात वेज और नॉन वेज की भी नहीं है, जब कावड़िया लोग गुजरते हैं तो प्याज लहसुन इनसे भी दूर रहते हैं। तो और कहीं भी आदेश में इस तरह का जिक्र नहीं है जो मैंने कहा। तो इस बात को बिना बात के इतना बड़ा विवाद बनाया जा रहा है। हमारी लोकल समस्या है, लोकल इश्यूज है, हमें लोकल तरीके से। अब आ, मुस्लिम समुदाय में अगर आप देखेंगे तो हलाल मीट खाते हैं, वो नहीं कहते कि हम दूसरा नहीं खाएंगे, कहेंगे ना। तो सबकी अपनी अपनी प्रेफरेंस है, इस देश में सबको अधिकार है अपने धार्मिक पर्व के दौरान किस तरह को खाना खाना चाहते हैं। तो इस बात को बिल्कुल गलत तरीके से प्रचारित किया जा रहा है।
ये पहले भी होता रहा है।
पूर्व में भी पुलिस बुलाती थी सबको, और जब समाजवादी पार्टी की सरकार थी, आप पूछना, जब भी ये इस तरह का मुंह जबानी कहा जाता था, मुंह से ही कहते थे कि नहीं भाई अपने अपने नाम लिख दीजिए। इस बार आप कह सकते हैं रिटर्न में इतना अंतर जरूर हो सकता है, लेकिन ये यहां आप किसी से पूछेंगे पूर्व प्रचलित व्यवस्था ये है।
यूपी के पूर्व मंत्री और बीजेपी के नेता मोहसिन रजा ने कहा है कि योगी सरकार सुरक्षा को लेकर कोई कोताही नहीं बरतना चाहती और इसी को लेकर यह आदेश दिया गया है ताकि किसी भी तरह की कोई ऐसी स्थिति ना हो जिससे कानून व्यवस्था पर कोई सवाल उठे।
हमारे साथ बीजेपी के एमएलसी सीनियर लीडर मोहसिन रजा हैं। ये जो फैसला है इसके पीछे क्या वजह है?
देखिए, आपने एक शब्द कहा कि उन्हें अपना धर्म बताना होगा। धर्म बताने की बात नहीं कही गई है। इस फैसले में आदरणीय योगी सरकार ने साफ किया है कि सुरक्षा व्यवस्था बेहतर रहे, वहां पर लगने वाली दुकानों पर प्रोपराइटर्स के नाम लिखे होना चाहिए, उनके मोबाइल नंबर्स हों, क्योंकि बहुत बड़ी तादाद में कांवड़ लेकर हमारे श्रद्धालु निकलते हैं तो ये छोटी मोटी यात्रा नहीं होती है। और पिछले अगर आप देखें ये आठवां कांवड़ यात्रा है जिसको माननीय मुख्यमंत्री आदरणीय योगी आदित्यनाथ जी अपने कार्यकाल में करा रहे हैं और बेहतर से बेहतर व्यवस्था उन्होंने और भी प्रोग्राम, अभी जैसे मुहर्रम का प्रोग्राम निकला उसमें भी सुरक्षा व्यवस्था चाक चौबंद थी, कहीं कोई किसी तरह की अप्रिय घटना नहीं हुई। और ऐसे ही इसको लेकर कांवड़ यात्रा को लेकर भी हम बेहतर व्यवस्था देना चाहते हैं कि जो लोग उस रूट पर जा रहे हैं कहीं पर कोई भी बात हो तो तत्काल उसको संपर्क किया जाए जिसकी दुकान पर एक मोबाइल नंबर भी लिखा है, उसका नाम भी लिखा है। तो इसमें कोई धर्म विशेष की बात नहीं की गई है। ये आम एक सर्कुलर है कि सभी लोग अपनी दुकानों पर अपने नाम और उसके नीचे मोबाइल नंबर लिख दें। तो और इसको लेकर मुझे लगता है विपक्ष हल्ला इसलिए कर रहा है क्योंकि उसे सूट करती है। धार्मिक राजनीति जो है वो विपक्ष को बहुत सूट करती है, इसलिए वो चिल्लम चिल्ला कर रहे हैं।
लेकिन जैसे इसके पीछे आ, मकसद क्या समझ में आ रहा है? जो लोग सियासत हो रही है वो इसलिए हो रही है कि अगर कोई ठेला है, कोई दुकान है, जैसे ठेला होता है तो उसमें नगर निगम का जो उनका लाइसेंस होता है वो लगा रहता है। जो दुकानें होती हैं उसमें जो फूड सेफ्टी डिपार्टमेंट होता है उसका सर्टिफिकेट लगा होता है, उसमें नाम लिखा होता है। तो इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी कि पूरे रास्ते लोगों को अपना नाम लिखना पड़ रहा हो?
देखिए, समय समय पर इस तरह की चीजें फैसले लेती है सरकार। आदरणीय योगी सरकार सुरक्षा को लेकर कोई भी समझौता नहीं करना चाहती। आदरणीय योगी सरकार में आपने देखा होगा कि पूरा उत्तर प्रदेश, इसकी एक प्रशंसा देश के कोने-कोने में हो रही है। यहाँ लॉ एंड ऑर्डर को लेकर हर चीज बहुत अच्छी है। तो उसी को मद्देनजर रखते हुए कि ताकि कोई भी बात, क्योंकि बहुत लंबे कई सौ किलोमीटर की यात्राएं होती हैं इसमें कांवड़ यात्रा, तो हमें कहीं पर भी किसी तरह की कोई अप्रिय घटना ना हो जाए। अगर होती है तो वहां पर पता चले कि कहां पर कौन लोग थे, किन की दुकान थी, उनसे पूछा जा सके कि भाई आप यहाँ पर कौन लोग थे, क्योंकि इस तरह की चीजों में तमाम असामाजिक तत्व भी घुसाते हैं। तो ये एक सुरक्षा की दृष्टि से, सौहार्द की दृष्टि से मुझे लगता है कि बहुत अच्छा निर्णय है।
मोहसिन रजा कह रहे हैं कि यह सारा मामला आइडेंटिटी एस्टेब्लिश करने का है। मेरे सहयोगी विशाल प्रताप सिंह इस वक्त हमारे साथ सीधे जुड़ गए हैं। विशाल, पहले आदेश मुजफ्फरनगर तक था, लेकिन आज इस आदेश का दायरा पूरे यूपी तक बढ़ा दिया गया है। तमाम तरह की राजनीतिक बयानबाजी हो रही है, लेकिन सीएम कार्यालय की तरफ से जब यह आदेश दिया गया तो क्या रीजनिंग बताई जा रही है ताकि राजनीतिक मैसेज से पहले शुद्ध मैसेज क्या है वो जरा हम समझ पाए। तो
देखिए पवन, मुख्यमंत्री कार्यालय की तरफ से अब से लगभग दो घंटे पहले ये निर्देश जारी किया गया है, जिसमें ये साफ मेंशन किया गया है कि न सिर्फ पश्चिमी उत्तर प्रदेश के मुजफ्फरनगर और सहारनपुर बल्कि पूरे उत्तर प्रदेश में कांवड़ यात्रा के जो रूट है जिसमें कांवड़ी जाते हैं, अपनी आस्था का उन्माद करने के लिए और आस्था को प्रदर्शन करने के लिए। तो निश्चित तौर पर यह कहा जा सकता है कि उसमें जो वर्ड मेंशन किया गया है प्रारंभिक आदेश में प्रवन, उसमें इस बात का जिक्र किया गया है कि उनकी आस्था की शुचिता बरकरार रहे, इसको लेकर के जहाँ भी वो खाएं, जहाँ भी वो पिएं, जहाँ भी वो बैठें, उन्हें पता होना चाहिए कि सामने वाले का नाम क्या है, सामने वाले की पहचान क्या है। और इसके पीछे मकसद सिर्फ इतना है कि वो जहाँ भी जाते हैं, जिसके पास भी जाते हैं, जिसके साथ सामान खरीद के खाते हैं, वो कौन है, उसकी पहचान क्या है। तो जो मकसद है वो इस तरीके का है और बिल्कुल सीधा सीधा है। हालांकि जब मकसद कोई भी होता है उसके पीछे विपक्ष अपने तर्क जरूर देता है और इसी वजह से इस पूरे मामले को लेकर के विपक्ष ने सवाल उठाना शुरू किया, योगी आदित्यनाथ की सरकार को घेरने की शुरुआत की। लेकिन योगी आदित्यनाथ ने एक कदम आगे बढ़ते हुए जो आदेश लग रहा था कि शायद मुजफ्फरनगर और सहारनपुर तक सीमित रह जाएगा, पश्चिम उत्तर प्रदेश तक सीमित रह जाएगा, योगी आदित्यनाथ ने उस आदेश को पूरे उत्तर प्रदेश में लागू कर दिया और ये मेंशन कर दिया कि जहां भी पूरे कांवड़ यात्रा के रूट होंगे वहां पर नाम और जो पहचान है उसको तो मेंशन करना ही होगा, साथ ही हलाल प्रोडक्ट को किसी भी तरीके से किसी भी दुकान पर एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा। यानी कि जो हलाल प्रोडक्ट्स उत्तर प्रदेश सरकार बैन कर चुकी है उसका सर्टिफिकेशन को, उस सर्टिफिकेशन को अगर कांवड़ यात्रा के रूट पर या फिर कांवड़ यात्रा के रूट से अलग पूरे उत्तर प्रदेश में कहीं भी इस्तेमाल किया जाता है तो सरकार काफी सख्त है, सरकार इस पर फैसले करेगी। पवन, इस समय हम लखनऊ अयोध्या के हाईवे पर मौजूद हैं और ये वही हाईवे है जहां से कांवड़ी जब निकलते हैं तो यहां से भी होकर के जाते हैं। मैं इस रूट पर आपको दिखाना चाहूंगा कि किस तरीके की व्यवस्था है। आप देखिए कि जो तमाम दुकानें हैं जिसमें आप फल जूस पीते हैं, फल खरीदते हैं, इसके अलावा बादाम शेक और काजू शेक पीते हैं। फिलहाल इस तरीके का आदेश जो है वो उत्तर प्रदेश के लिए आज ही लागू हुआ है। तो फिलहाल यहाँ पर कोई नाम या पहचान फिलहाल लिखी नहीं हुई है। फ्रूट जूस कॉर्नर सिर्फ इतना मेंशन, जो कि आमतौर पर हमेशा मेंशन होता है, कोई इसमें नई बात नहीं है। लेकिन अब चूंकि सरकार की तरफ से नया आदेश है, ये लखनऊ अयोध्या का हाईवे है जहां से कांवड़ियां होकर के गुजरते हैं, तो निश्चित तौर पर इस आदेश के लिए आने वाले समय में जो दुकानदार के लोग हैं वो भी चाहते हैं कि इस तरीके की अगर बात किया जाए तो बहुत ज़्यादा उसमें ऐतराज़ नहीं है। भैया क्या नाम है आपका?
मोहम्मद शफ़ीक।
शफीक भाई, जो आदेश सरकार की तरफ से किया गया है कि भाई नाम लिखना चाहिए, पहचान लिखना चाहिए, इसमें कोई दिक्कत तो नहीं है?
कोई दिक्कत नहीं।
अच्छा आदेश है भाई, सब लोग जाने कि हम मोहम्मद शफीक से बात कर रहे हैं या किससे बात कर रहे हैं, इसमें कोई एतराज़ नहीं होना चाहिए।
नहीं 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 कोई ठीक है ठीक है जो सरकार कर रही है सब सही है।
सरकार का आदेश ठीक है, सब सही लगता है। और आप लोग जल्दी कोशिश करेंगे कि नाम और पहचान यहाँ पे लिख लें।
जी जी।
जब कांवड़ियाँ निकलते हैं तो कई बार देखा जाता है कि मुस्लिम समुदाय के लोग भी उनका स्वागत करते हैं, उनको फूल देते हैं। तो जो गंगा जमनी तहजीब है लखनऊ की, उसके बारे में जरा बताइए।
तहज़ीब तो यहाँ की अच्छी है वैसे। जैसे यहाँ से यहाँ से और भी कंट्री में जाते हैं तो इतनी जितनी लखनऊ के अंदर अपनी तहज़ीब है इतनी और कंट्री में थोड़ा वो कम है। लेकिन अपने लखनऊ के अंदर तहज़ीब अच्छी है।
तहजीब ठीक है और विशाल जिस तरह से बता रहे हैं कि अभी आदेश आया है, जमीन पर इस आदेश को उतरने में वक्त लगेगा, मुजफ्फरनगर पुलिस ये साफ कर चुकी है कि दुकानदारों को उनकी मर्जी से नाम लगाने को कहा गया है, लेकिन विपक्ष अब इसे बीजेपी के खिलाफ बड़ा मुद्दा बनाने पर तुल गया है।
कांवड़ियाँ निकलते हैं तो मुसलमान समुदाय उनका स्वागत करता है।
अखिलेश यादव ने कहा है कि मुजफ्फरनगर पुलिस भले ही विपक्ष के दबाव में आकर आदेश को स्वैच्छिक बनाकर अपनी पीठ थपथपा रही है, लेकिन जनता मानने वाली नहीं है। ऐसे आदेश पूरी तरीके से खारिज होने चाहिए। वहीं ओवैसी ने तो इस आदेश को लेकर CM Yogi की तुलना हिटलर से कर दी है।
ये जो ऑर्डर है उत्तर प्रदेश की योगी आदित्यनाथ सरकार का, ऐसा दिख रहा है कि हिटलर की रूह उनमें समा चुकी है। ये क्रिस्टल not movement लग रहा है। हिटलर भी एक जूडन बॉयकॉट करते थे, इस तरह का बॉयकॉट हो रहा है उत्तर प्रदेश की सरकार की तरफ से। स्टेट की तरफ से हिंदू हिंदुत्व की जो तंजीमें हैं, ऑर्गेनाइजेशन है, उनके प्रेशर में आकर ये बोला जा रहा है कि आप मुसलमान की दुकानें मत जाओ। क्या है ये, किस लिए हो रहा है? आप उनको आइडेंटिफाई कर रहे हैं, ये हिंदू की दुकान है, ये मुसलमान की दुकान है, इसका नाम अबू बकर है, इसका नाम अली है, इसके पास मत जाओ आप।
देखिए, ये एक प्रशासनिक विषय है, सुरक्षा और संवेदनशीलता का विषय भी हो सकता है। कहीं पर कोई ऐसी चीज सिक्योरिटी रिलेटेड होती है तो वो सरकार अपने, मगर मुझे एक बात नहीं समझ में आती है, ये पता नहीं क्यों हमारे विरोधी कोई भी विषय होता है वो नाम और पहचान छुपाने वालों के साथ क्यों खड़े हो जाते हैं। विषय कोई भी हो, मतलब वो आसाम से लेके केरल तक हो, वो विषय सुरक्षा से लेके केरल हाई कोर्ट के द्वारा यूज किए गए और वीएस अच्युतानंदन के द्वारा यूज किए गए लव जिहाद का हो, मगर पहचान छुपाने वालों के लिए इतने अरमान दिल में क्यों छुपे रहते हैं?
इस पूरे विवाद के बीच नाम बदलने को लेकर सहारनपुर से कांग्रेस सांसद इमरान मसूद का बयान भी सामने आया है। इमरान मसूद ने कहा है कि मुजफ्फरनगर पुलिस का फरमान समाज को बांटने वाला है। वहीं मुजफ्फरनगर जिले के पुरगाजी विधानसभा से विधायक और योगी सरकार में कैबिनेट मंत्री अनिल कुमार ने कहा है कि पुलिस के इस आदेश से दुकानदारों के नाम लिखने से उनके रोजगार पर कोई असर नहीं पड़ेगा।
देखिए, तुगलकी फरमान है, समाज के अंदर विघटन वाली बात है। आप क्या आइडेंटिफिकेशन कराना चाहते हैं और क्यों आइडेंटिफिकेशन कराना चाहते हैं, मुझे समझ से बाहर है। भाई, अगर कावड़ के लोग आ रहे हैं तो उनका स्वागत सम्मान करने में मुसलमान कसर थोड़ी ना छोड़ते हैं, और यह कसर थोड़ी ना छोड़नी चाहिए, कसर छोड़नी भी नहीं चाहिए। बाहर से लोग आ रहे हैं, श्रद्धा के साथ आ रहे हैं, श्रद्धालु हैं, उनका हाथ, उनका सम्मान किया जाना चाहिए। ये हमारा नैतिक जिम्मेदारी है हमारी कि हम सम्मान करें उनकी, और करना चाहिए। और इस तरह की हरकतें कर करके आप वो काम करते हो जिससे न समाज के अंदर गलत संदेश जाए। कावड़िए हो या ताजिए हो या कुछ और हो, ये देश विभिन्न संस्कृतियों के मिलन का देश है। सब एक दूसरे के त्यौहार खुशी के साथ मनाते हैं। इसके अंदर कहाँ से ही बातें पैदा कर रहे हैं? ये सिर्फ नफरत पैदा करना चाहते हैं, इसके अलावा कुछ भी नहीं है।
कह रहे हैं कि भाई मुसलमानों को टारगेट किया जा रहा है, आप उनके रोजगार पर अटैक कर रहे हैं, आप लिख रहे हैं कि आरिफ फलवाला सम या, या हमारा ही नाम हो किसी का भी कि ये उसकी दुकान है, वाजिद की दुकान, तो वो उसके रोजगार इफेक्ट इससे होंगे।
नहीं, रोजगार नहीं इफेक्ट होने का। रोजगार कैसे इफेक्ट हो जाएगा उसका? देखो, रोजगार इफेक्ट नहीं होने वाला उससे। मान लो उसमें साइन बोर्ड की बात है कि साइन बोर्ड उस उसमें क्या है, देखो हमारा जनपद सेंसिटिव जनपद है और ये जनपद 2013 में जो समाजवादी की सरकार थी तो ये दंगे का दंश झेल चुका है हिंदू मुस्लिम का। ऐसी कोई बात ना हो तो वो एक एहतियातन तौर पर एसएसपी ने शायद ये बात कह दी होगी, लेकिन उसकी कोई ऐसी मंशा नहीं है, किसी आ, किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाने वाली कोई बात नहीं है।
केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा है कि कांवड़ यात्रा को लेकर जो भी सरकार फैसले ले रही है वो सही है। यात्रा को लेकर सभी को सहयोग करना चाहिए।
जारी किया है कि कांवड़ यात्रा के दौरान दुकानों को लिखना पड़ेगा, लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि छुआछूत बढ़ जाएगा, अनटचेबिलिटी बढ़ेगी, इसको लेकर
अब जो भी हो, लेकिन किसी को दिखाने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए।
क्या आपको लगता है कि जो कांवड़िया है बहुत पवित्र होकर जाते हैं जल जलाने?
भाई, जो भी सरकार ने कानून बनाया है उसका पालन करना चाहिए।